Welcome to our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India versus West Indies first T twenty I जो ही खेला जाएगा ईडन गार्डन्स कोलकाता में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर्स ये मैच मिस करने वाले हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ telegram channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा telegram channel है, fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसके थ्रू आप जुड़ जाना। आप सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, उसके थ्रू आप ज्वाइन कर लेना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो ईडन गार्डन्स में मैच होने वाला है, आइकॉनिक ग्राउंड है। यहां पर अभी तक आठ टी ट्वेंटी I खेले गए हैं और जिनमें से तीन जो है बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने जीते हैं और बैटिंग सेकंड करते हुए यानी कि चेजिंग टीम ने पांच बार मैच जीता है। सो यानी कि चेजिंग करना यहाँ पर थोड़ा आसान रहता है। और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो 148 है। सो डेढ़ सौ रन तक का आप एवरेज स्कोर मान के चलो। सो इंडिया अगर बैटिंग करती है सो मुझे लगता है 170 रन तक बन सकता है, लेकिन अगर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करती है तो हमें 140 से 150 रन का स्कोर हमें देखने को मिलना चाहिए। बात करते हैं टीम न्यूज की। सो लोकेश राहुल जो है वो अवेलेबल नहीं है यहाँ पर। सो रोहित शर्मा ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे ईशान किशन के साथ। हाई चांसेस है ईशान किशन ही होंगे। आर गायकवाड़ भी के साथ भी अगर टीम चाहे तो उन्हें भी मौका दे सकती है। विराट कोहली हैं, ऋषभ पंत जो है वो वाइस कैप्टन बना दिए गए हैं टीम के। सूर्य कुमार यादव हैं और श्रेयस अय्यर, इनमें से एक खेलेगा। सूर्य कुमार के ज्यादा चांसेस नजर आ रहे हैं। वेंकटेश अय्यर है, हर्षल पटेल, दीपक चहर, भुवनेश्वर कुमार, यहां पर कुलदीप यादव आ गए हैं, स्क्वाड में आ गए हैं। सो ये आ गए हैं वॉशिंगटन सुंदर की जगह जो मिस आउट कर गए हैं। अक्षर पटेल भी अवेलेबल नहीं है अब। सो यहाँ पर कुलदीप यादव खेल सकते हैं, बिश्नोई खेल सकते हैं या इवन शार्दुल ठाकुर को भी टीम खिला सकती है। और यहाँ पर युजवेंद्र चहल आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। बात करते हैं वेस्ट इंडीज की तरफ से। सो ब्रेंडन किंग ओपन करते हुए नजर आएंगे काइल मेयर्स के साथ। शाई होप भी टीम खिला सकती है, बट मुझे लगता है काइल मेयर्स के साथ टी ट्वेंटी I में जा सकती है। निकोलस पूरन है, रोवमान पॉवल है, कैरन पोलार्ड है, Jason Holder, Fabian Allen, Romario Shepherd, Akeal Hosein, Odean Smith और कॉकट्रेल आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें सो हेड टू हेड में रिकॉर्ड जो है वो इंडिया का काफी हद तक बेटर है, लेकिन वेस्ट इंडीज भी बहुत बेकार टीम नहीं है। टी ट्वेंटी I में वर्ल्ड चैंपियन रही हुई है और ये इनका फेवरेट फॉर्म है अभी तक जो है टी ट्वेंटी। सो यहाँ पर मजा जरूर आएगा। ये टीम मतलब हमने देखा है कि वनडे में तो इंडिया ने एक तरफा जीत लिया, लेकिन वेस्ट इंडीज को टी ट्वेंटी I में कम नहीं आंक सकते। सो अगर हेड टू हेड देखा जाए सो इंडिया ने दस मैच जीते हैं, वहीं छह मैच जो है वेस्ट इंडीज ने भी जीते हैं। हाईएस्ट रन की बात करें, सबसे ज्यादा रन किसने बनाए हैं, सो करंट जो स्क्वाड है उसमें रोहित शर्मा का नाम सबसे पहले आता है, पांच सौ उन्नीस रन बनाए हुए हैं। विराट कोहली के पांच सौ एक, कैरन पोलार्ड दो सौ और ऋषभ पंत के 222। हाईएस्ट स्कोर की बात करें, जो करंट प्लेयर अवेलेबल है स्क्वाड में, उनमें रोहित शर्मा ने बनाया हुआ है शतक, 111 रन की नाबाद पारी खेली हुई है वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। यहाँ पर विराट कोहली के चौरानवे, अगेन विराट कोहली के नवासी, फिर यहाँ पर रोहित शर्मा फिर आते हैं इकहत्तर, विराट कोहली सत्तर नॉट आउट और कैरन पोलार्ड अड़सठ। सो आप देख सकते हैं विराट और विराट का तो नाम वैसे हर जगह आता है, इतने रिकॉर्ड्स उनके नाम है। सो हमेशा ही कोई सी भी टीम उठा लो उनके अगेंस्ट इंडिया की तरफ से हाईएस्ट स्कोर विराट का होता है मोस्टली। सो विराट और रोहित शर्मा काफी अच्छा रिकॉर्ड रहता है टी ट्वेंटी I में against West Indies. Most wickets की बात करें तो कुलदीप यादव आठ विकेट्स, भुवनेश्वर कुमार आठ, कॉकटेल के सात और दीपक चहार के छह विकेट हैं। यहाँ पर टीम इंडिया की तरफ से ओपन करेंगे रोहित शर्मा, बहुत अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस रहेगी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में स्पेशली। और अगर इंडिया चेस कर रही है तो फिर तो कैप्टन बनाना बेस्ट चॉइस रहेगा रोहित शर्मा को। अगर बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो एक बार को फिर भी आप इन्हें वाइस कैप्टन या नॉर्मल प्लेयर की तरह ले सकते हो, लेकिन चेजिंग में मुझे लगता है ज़्यादा बेटर बन जाते हैं Rohit Sharma. So captain vice captain की बहुत बढ़िया चॉइस रहेगी। ईशान किशन या गायकवाड़ दोनों खेलते हैं, दोनों में से जो भी खेलता है वो इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट ओपनर को मिस करना वो भी स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की बन जाता है। और ईशान किशन खेलते हैं सो हाई इन कॉन्फिडेंस होंगे, आ, बहुत अच्छी इनकी बोली लगी है आईपीएल के लिए, सो अच्छा अच्छा प्लेयर रहेंगे। और अगर आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, और स्मॉल लीग में अगर इंडिया चेज कर रही है सो आप रोहित शर्मा और ईशान किशन को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। विराट कोहली, आपको क्या लगता है, पहले तो आप बताइए कमेंट करके, अच्छी फॉर्म से नहीं गुजर रहे हैं, लेकिन क्या लगता है कि टाइम आ गया है वापस अब कोहली का रन करने का या नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे लगता है कल के मैच में अच्छा करना चाहिए इनको, और मैं उम्मीद करता हूँ अच्छी इनिंग्स खेलनी चाहिए, और स्पेशली अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो विराट कोहली को आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। ग्रैंड लीग में तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर ही देना, क्योंकि काफ़ी लोग इन्हें ड्रॉप करके आने वाले हैं। लेकिन अगर अगर टीम इंडिया बाद में बैटिंग करती है तो उस केस में कैप्टन बनाना, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना रिस्की हो सकता है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का कुछ नहीं पता, वो सौ रन पे भी ऑल आउट हो जाएगी और वहां पर उस केस में इंडिया के ओपनर्स ही वो रन बना सकते हैं। सो अगर बैटिंग फर्स्ट आए सो इंपॉर्टेंट होते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। सेकंड बैटिंग में आप चाहो तो इग्नोर करके भी जा सकते हो। ऋषभ पंत अगेन यही फॉर्मूला रहेगा इनके साथ, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, बहुत अच्छी फॉर्म में है, काफ़ी अच्छा टाइम इंजॉय कर रहे हैं, अब तो वाइस कैप्टन भी बन गए हैं। सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ऋषभ पंत बहुत इंपॉर्टेंट है, चेजिंग करते हुए आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। Surya Kumar Yadav player highly talented, यहां पर श्रेयस अय्यर को भी खिलाया जा सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है सूर्य कुमार को मौका पहले मिल सकता है फिफ्थ पोजीशन पर। तो यहां पर अगर सूर्य कुमार खेलते हैं सो आपके लिए डिसेंट पिक है, ग्रैंड लीग में ज़्यादा फोकस करेंगे क्योंकि प्लेयर बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, बैटिंग आती है तो रन कर देता है, लेकिन टी ट्वेंटी में थर्ड डाउन थोड़ा सा रिस्की प्लेयर बन जाता है, बट स्टिल ग्रैंड लीग के लिए अच्छी पिक रहेगी। वेंकटेश अय्यर अगेन एक ग्रैंड लीग की पिक जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, एंड में आके हिटिंग कर सकते हैं और एक से दो ओवर भी आपको बॉलिंग करके दे सकते हैं। सो एक डिसेंट पिक रहेगी ग्रैंड लीग में। हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट रहेंगे, यहाँ पर विकेट्स निकाल सकते हैं और अगर खेलते हैं तो आप इन्हें स्पेशली पहले बॉलिंग करते हो, अगर इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है तो हर्षल पटेल को कैप्टन वाइस कैप्टन भी किया जा सकता है स्पेशली ग्रैंड लीग में। दीपक चाहर बहुत अच्छी फॉर्म में है और इसी के चलते आईपीएल में भी काफी अच्छी बोली लगी है दीपक चाहर की और ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन देने लगे हैं। सो एक अच्छी पिक और इंपॉर्टेंट पिक रहेगी और टीम बैटिंग फर्स्ट करती, अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है यानी कि सो उस केस में आप दीपक चाहर को वाइस कैप्टन स्मॉल लीग में कर सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार आ, कल का मैच खेलने चाहिए और रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी नहीं रही है, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट करते हुए एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाते हैं। कुलदीप यादव यहाँ पर बिश्नोई और ठाकुर में से कोई खेलेगा, अगर कुलदीप यादव खेलते हुए नजर आ जाएं सो मस्ट have pick बन जाती हैं, आपको विकेट्स निकाल के दे सकते हैं जिस तरीके की उनकी बॉलिंग है और यहाँ पर रिकॉर्ड भी अच्छा रखते हैं। युजवेंद्र चहल इंपॉर्टेंट होंगे सो आपकी टीम में होने चाहिए स्मॉल लीग में। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर हर्षल पटेल और भुवनेश्वर कुमार हैं। इंडिया की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करते हैं सो यहाँ पर रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत, दीपक चाहर, हर्षल पटेल और युजवेंद्र चहल जो हैं ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं इंडिया की तरफ से। वेस्ट इंडीज की बात करते हैं, ब्रेंडन किंग ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे यहाँ पे। आ, इनका ओडीआई बहुत अच्छा नहीं रहा था लेकिन शॉट्स लगा के खेलते हैं और टी ट्वेंटी इनका जो फेवरेट जो फॉर्मेट है जहाँ पे रन इन्होंने करे हैं वो टी ट्वेंटी I ही है। सो यहाँ पर आप इन्हें कंसीडर कर सकते हो क्योंकि अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, ओपन करेंगे आपको तीस चालीस रन भी तेजी से बना के दे दिए, सो आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाती है। So not a bad pick. ODI से कंपेयर मत करना क्योंकि इनका जो पसंदीदा पसंदीदा फॉर्मेट है वो टी ट्वेंटी I है, यहाँ पर ये कर सकते हैं परफॉर्म। सो एक डिसेंट पिक आपके लिए रहेगी। काइल मेयर्स खेलते हैं, सो ये हार्ड हिटर खिलाड़ी है, जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर लेते हैं, लेकिन मोस्टली मैचेस में ना इन्हें लोग इग्नोर करते हैं, लेकिन ये अपना काम कर जाते हैं और चेजिंग करते हुए मुझे लगता है बेटर पिक आपके लिए बन जाएगी। तो अगर चेस कर रही है वेस्ट इंडीज तो आप काइल मेयर्स को ट्राई कर सकते हैं। शाई होप खेलते हैं, सो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं क्योंकि आपको ये खिलाड़ी जो है टिक कर खेलता है, इवन दो वनडे में इतने कुछ खास रन नहीं करे हैं बट स्टिल अगर खेलते हैं सो एक डिसेंट पिक आपके लिए रहती है जिन पे आप ट्रस्ट कर सकते हो। Nicholas Pooran T twenty I में काफी खतरनाक खिलाड़ी बन जाते हैं, अच्छी बोली इनकी भी लगी है, वैसे वेस्ट इंडीज वालों की सबकी अच्छी बोली लगी है और वन डाउन बैटिंग करेंगे सो एक अच्छा प्लेयर रहेगा और आप अपनी टीम में इन्हें बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर रोवमैन पॉवेल हैं जो बॉलिंग कर लेते हैं और रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी है, सो बॉलिंग से इतनी उम्मीद ना रखना कि बॉलिंग करेंगे, लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छी है, सो ये आप इन्हें ऐसा नॉर्मल प्लेयर ज़रूर अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। कायरन पोलार्ड जो हैं वो रेस्ट करके आ रहे हैं, वनडे में लास्ट के दो मैचेस में रेस्ट किया था, सो एक डिसेंट पिक बन जाते हैं, लेकिन यहाँ पर बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा हैं, सो अगर यहाँ पर पोलार्ड बॉलिंग करते हैं तो फ़ायदा है, लेकिन कंसिडरिंग कि यार ऑलरेडी इतने सारे बॉलर हैं सो पोलार्ड की बॉलिंग के आने के चांसेस कम रहते हैं। अब यहाँ पर इनके जो मेन प्लेयर है ना वो इनके बैट्समैन नहीं, वो इनके बॉलर्स हैं, क्योंकि जितनी बैटिंग इनके बैट्समैन करते हैं उतनी इनकी बॉलर्स भी उतनी बैटिंग कर लेते हैं, प्लस आपको ओवर भी करके देते हैं। तो यहाँ पर जेसन होल्डर हैं जो टीम में होने ही होने चाहिए, और अगर वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग कर रही है उस केस में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। फेबियन एलन है जो आपको ओवर भी करके दे देंगे स्पिन बॉलिंग, और साथ के साथ आपको बैटिंग भी करके दे सकते हैं, एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएंगे। शेफर्ड की बात करें, ये प्लेयर आपकी टीम में होना चाहिए, चाहे बैटिंग फर्स्ट हो या सेकंड। बैटिंग फर्स्ट अगर इन्हें आए तो आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं होल्डर के साथ, क्योंकि अपने कोटा के ओवर भी पूरे करते हैं, प्लस ये बैटिंग अच्छी करते हैं, काफी अच्छी हिटिंग कर लेते हैं। सो एक अच्छा ऑलराउंडर शेफर्ड है। यहाँ पर अकील हुसैन है, अगेन एक ऐसा खिलाड़ी जो थोड़ी बहुत आपको बैटिंग भी करके दे देगा, और यहाँ पर इनको भी प्रमोशन, यहाँ पर जेसन होल्डर के बाद अगर टीम चाहे और स्पिनर के ओवर को टैकल करना हो तो यहाँ पर अकील हुसैन को भी भेज दिया जाता है कभी-कभी, और अकील हुसैन भी ठीक-ठाक बैटिंग कर लेते हैं, प्लस लेफ्ट आर्म स्पिन है। सो ये आपको मोस्टली चार ओवर में अट्ठारह रन दे के एक विकेट इस, इस तरीके के बॉलर हैं, टाइट लाइन और लेंथ पर बॉलिंग करते हैं और एक डिसेंट पिक रहती है। ओडियन स्मिथ इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इवन दो ये ऐसा खिलाड़ी है अगर आप इनकी बॉलिंग देखोगे तो आपको लगेगा यार क्या ही बॉल कर रहा है, बैटिंग देखोगे तो भी आपको ऐसा लगेगा, लेकिन बैटिंग पे हर बॉल पे छक्के लगा देते हैं, ठीक है, हर बॉल पे छक्का ट्राई करते हैं, और मोस्ट ऑफ द टाइम ना रिसेंट टाइम इनके आप कोई से ही मैच उठा के देख लो, दो चार छक्के लगाई जाते हैं। प्लस इनकी बॉलिंग इस तरीके की है, कोई मतलब एक बॉल आगे डालते हैं एक बॉल पीछे डालते हैं, और ऐसे में पिटाई के चक्कर में ना विकेट्स मिल जाते हैं। सो इंपॉर्टेंट है कि इनके ये फैंटेसी के पॉइंट्स दे जाते हैं, और ग्रैंड लीग में आप इन्हें ना कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये हिटर है, ये अभी दसवें नंबर पे लिस्टेड जरूर है, बट इन्हें प्रमोशन किसी भी मैच में मिल जाता है और काफी तगड़े छक्के लगा लेते हैं। तो एक ग्रैंड लीग के लिए अच्छी कैप्टन चॉइस आपके लिए बन जाएगी, स्मॉल लीग में भी आप इन्हें कंसिडर कर सकते हैं। कॉकट्रेल की बात करें, इंडिया के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है और स्टार्टिंग में तंग जरूर कर सकते हैं अगर बॉल स्विंग होता है, सो एक अच्छी पिक बन जाएगी, डिफरेंशियल पिक, क्योंकि इन्हें ज़्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी अच्छे ऑप्शन बॉलिंग में अवेलेबल हैं। लेकिन कॉकट्रेल देखा जाए तो बॉलर इनकी तरफ से बेस्ट बॉलर होल्डर के बाद अगर कोई है तो वो कॉकट्रेल ही है, बाकी सब ऑलराउंडर अच्छे हैं, लेकिन अगर आप Cottrell as a pure bowler लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर डेथ बॉलिंग शेफर्ड, होल्डर और कॉकट्रेल, जिसने जिस हिसाब से बॉलिंग करी होगी वो उस हिसाब से डेथ बॉलिंग रहेंगे। वैसे यहाँ पर शेफर्ड और कॉकट्रेल और इवन होल्डर को भी एंड में ओवर कराए जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो Nicholas Pooran, Pollard, Jason Holder, Romario Shepherd, Akeal Hosein और ओडियन स्मिथ जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं स्मॉल लीग में, सो यहाँ पर रोहित शर्मा, जेसन होल्डर, विराट कोहली और शेफर्ड को आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में यहाँ पर विराट कोहली ग्रैंड लीग के लिए काफी अच्छी चॉइस बन जाएगी, स्पेशली अगर टीम पहले बैटिंग करती है, क्योंकि सिलेक्शन कम है कोहली का। आधे लोग ऐसे हैं जो स्टिल बिलीव करते हैं कि कोहली अच्छा करेंगे, आधे लोग ऐसे हैं जो इन्हें ड्रॉप करके चलते हैं। सो कुछ 40-50 परसेंट इनका सिलेक्शन रहेगा और उस केस में आप इन्हें कैप्टन बना सकते हैं क्योंकि अच्छा कर सकते हैं कल के मैच में। ऋषभ पंत हैं, ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस अच्छी रहेगी, अच्छा टाइम एंजॉय कर रहे हैं, अच्छी फॉर्म में, सो इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। ऑडियन स्मिथ और यहाँ पर निकोलस पूरन भी अच्छी पिक रहती है ग्रैंड लीग में। चले चलते हैं dream11 team की तरफ। तो पहले स्मॉल लीग टीम क्रिएट कर लेते हैं, उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम्स देखेंगे। तो यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास ऋषभ पंत हैं, निकोलस पूरन है, शाई होप हैं और यहाँ पर ईशान किशन है। चारों के खेलने के चांसेस हैं। यहाँ पर पूरन और पंत तो खेलेंगे ही, ईशान किशन भी मुझे लगता है खेलने चाहिए और शाई होप की जगह शायद काइल मेयर्स खेल जाएं। लेकिन यहाँ पर बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स। तो टॉस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कहीं ना कहीं हमें आउटकम पता है, सो उस केस में टॉस जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर टीम पहले इंडिया जो है पहले बैटिंग कर रही है तो उस केस में मैं ऋषभ पंत को अपनी टीम में लेकर जाऊंगा। अगर इंडिया बाद में बैटिंग कर रही है तो उस केस में मैं पंत की पंत को नहीं लूंगा, फिर मैं अपनी टीम में पूरन को लेकर जाऊंगा। तो यहां पर मैंने लेकिन अभी के लिए मैंने पंत को ले लिया है और यहां पर मैंने ईशान किशन को लिया है। अगर सपोज ईशान किशन की जगह जो खेलने चाहिए लेकिन अगर गायकवाड़ को मौका दे देती है टीम तो मैं गायकवाड़ को ले लूंगा। मतलब कि ओपनर चाहे फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो, मैं ड्रॉप करके नहीं जाऊंगा। यहाँ पर निकोलस पूरन एक अच्छी खिला अच्छे खिलाड़ी हैं, टैलेंट बहुत ज़्यादा है लेकिन आ, आउट हो जाते हैं, आ, लेकिन प्लेयर अच्छा और टी ट्वेंटी I में काफ़ी खतरनाक रहते हैं। यहाँ पर बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में, तो मैं यहाँ पर अपने दोनों खिलाड़ी लेकर जाऊंगा इंडिया के। यहाँ पर रोहित शर्मा और विराट कोहली, जैसा मैंने बताया 40 परसेंट सिलेक्शन है। कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना ग्रैंड लीग में, स्पेशली अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। यहाँ पर रोवमैन पॉवेल है, उनको भी ले सकते हो। सूर्य कुमार यादव बैटिंग काफ़ी नीचे करेंगे, आ, लेकिन आप चाहें तो बैटिंग फर्स्ट में आप ऋषभ पंत की जगह सूर्य कुमार को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अगर इनकी बैटिंग आ गई तो ये रन कर जाएगा, ठीक है। यहाँ पर रोवमैन पॉवेल है, एक, एक बैट्समैन हमें और लेना है। यहाँ पर रोवमैन पॉवेल है और ब्रेंडन किंग है, सो मैंने यहाँ पर ब्रेंडन किंग के साथ अभी के लिए गया हूँ। रोवमैन पॉवेल को भी आप ले सकते हो। काइल मायर्स की बात करें, खेल सकते हैं और सिलेक्शन काफ़ी कम होगा और अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं और ज़रूरत आने पर बॉलिंग भी कर सकते हैं, सो एक डिसेंट पिक ये भी रहते हैं। यहाँ पर श्रेयस अय्यर खेलते हैं, सो अय्यर अगर खेलते हैं सो वो मुझे लगता है कि पंत से पहले बैटिंग कर सकते हैं, सो एक डिसेंट पिक आपके लिए रहेगी। आप यहाँ पर किंग की जगह आप चाहो तो रोवमैन पॉवेल को भी ले सकते हो, बट मैंने किंग को अभी लिया है। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। सो ऑलराउंडर सेक्शन में मैं यहाँ पर जेसन होल्डर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पर शेफर्ड को मैं मिस नहीं करूंगा, खेलते हैं, सो दोनों मैं इनके साथ जा रहा हूँ। पोलार्ड एक ऑप्शन है जिसको आप ले सकते हो। यहाँ पर चेस के चांसेस कम है खेलने के। अय्यर जो है सिलेक्शन काफ़ी कम है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। फेबियन एलन को स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग हर तरीके से कंट्रीब्यूशन दे देते हैं। सो यहाँ पर फेबियन एलन भी एक अच्छी पिक बन जाती है, लेकिन मैंने शेफर्ड और यहाँ पर होल्डर के साथ गया हूँ। यहाँ पर बात करते हैं बॉलिंग में, सो दीपक चाहर, हर्षल पटेल दोनों खेलते हैं, सो मैं दोनों के साथ जाऊँगा और यहाँ पर युजवेंद्र चहल के साथ भी मैं जाऊँगा। सो मैं तीनों बॉलर लेके जाऊँगा। अगर यहाँ पर कुलदीप यादव खेलते हैं सो मैं उनको भी अपनी टीम में लेने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर हमारे पास एक पिक बच रही है, सो ऑडियंस स्मिथ एक पिक आ जाती है जो थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग कुछ करके दे देंगे। यहाँ पर अकील हुसैन एक proper bowler, spin bowler plus थोड़ी बहुत बैटिंग अकील हुसैन भी करके दे देते हैं और कॉकट्रेल इनके मेन फास्ट बॉलर। सो ये एक पिक रहती है। मैंने यहाँ पर ऑडियंस स्मिथ को ले लिया है ड्यू टू मुझे लगता है क्योंकि बैटिंग इन सबकी आई जाती है most of the time, so आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। सो ऑडियंस स्मिथ के साथ मैं गया हूं, लेकिन यहाँ पर अकील हुसैन स्पेशली एक अच्छी पिक है जो मोस्ट ऑफ द मैचेस में एक विकेट तो ले ही जाते हैं, प्लस आपको बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और कॉकट्रेल को भी चाहो तो ट्राई कर सकते हैं, स्पेशली अगर वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग कर रही है। और अगर पिक की बात करें सो यहाँ पर भुवनेश्वर कुमार है जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है। अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करती है तो भुवी को मिस मत करना। सेकंड इनिंग में एक बार को फिर भी चाहो तो कर सकते हो, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट इंपॉर्टेंट बन जाएंगे भुवनेश्वर कुमार। शार्दुल ठाकुर खेलते हैं, सो अगर ये खेलेंगे सो मुझे लगता है चहर की जगह फिर खेल सकते हैं। अगर यहाँ पर खेलते हैं या फिर बिश्नोई की जगह और कुलदीप यादव जो एक स्लॉट हमने बात करी थी, आ, तो ठाकुर कुछ भी कर सकता है, लॉर्ड शार्दुल ठाकुर। और सिराज के खेलने के चांसेस कम है। यहाँ पर अगर आ, खेलते हैं कुलदीप यादव सो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। टीम चाहे तो रवि बिश्नोई को भी मौका दे सकती है। तो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा, तो टेलीग्राम पर जुड़ना जरूरी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसके थ्रू आप जुड़ जाना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें सो मैंने यहाँ पर अभी के लिए कैप्टन जो है मैंने रोहित शर्मा को बनाया है। वाइस कैप्टन यहाँ पर विराट कोहली को भी कर सकते हैं और होल्डर को भी कर सकते हैं। अभी के लिए मैंने होल्डर को किया है, लेकिन यहाँ पर विराट कोहली भी एक अच्छी पिक बन जाती है। और शेफर्ड अगर खेलते हैं तो एक डिफरेंशियल वाइस कैप्टन का काम करके दे देंगे और अच्छे प्लेयर हैं सो शेफर्ड के साथ भी जा सकते हैं। और इंडिया अगर टीम पहले आ, इंडिया अगर बाद में बैटिंग कर रही है तो उस केस में आप ईशान किशन के साथ भी जा सकते हैं। सो अभी के लिए मैंने आ, मेरी कैप्टनशिप जो गई है वो आ, रोहित शर्मा के साथ, वाइस कैप्टन मैंने जेसन होल्डर को किया है। सो ये मेरी टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। आ, बात करते हैं अब Fan2Play की। सो सेम टीम यहाँ पर Fan2Play की मेरी रहने वाली है। इसमें आप जो है बैट्समैन ना दो ले सकते हैं तीन की जगह। सो ब्रेंडन किंग की जगह हम यहाँ पर निकोलस पूरन को भी ले सकते हैं। सो वो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। यहाँ पर लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE रेफर कोड है और यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। अभी काफ़ी अच्छे ऑप्शन इन पे यहाँ पर ऑफर भी आए हुए हैं। प्लस इसमें ना ग्रैंड लीग ज़रूर ट्राई कर लेना। इस मैच में सिर्फ पच्चीस रुपये की ग्रैंड लीग है और पाँच हज़ार स्लॉट हैं और फर्स्ट प्राइस पच्चीस हज़ार है जो काफ़ी अच्छा है। सो ये ग्रैंड लीग इंडिया वाले मैच में ज़रूर कर लेना, स्पेशली अगर आप मीडियम इन्वेस्टर हो और स्मॉल इन्वेस्टर हो अगर सो, क्योंकि आपको पाँच परसेंट बोनस यूज़ हो जाएगा साढ़े बाईस रुपये में। अगर आप मल्टीपल टीम्स भी लगाना चाहते हो चार पाँच तो आपके सौ रुपये ही लगेंगे। सो मेरे हिसाब से ये काफ़ी अच्छी ग्रैंड लीग है, स्पेशली अगर पच्चीस हज़ार रुपये की आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंस है, सो ये ज़रूर खेल लेना। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE रेफर कोड है, सो डाउनलोड कर लेना। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम की।
तो मैंने दो टीम बनाई है, एक टीम में मैंने इंडिया का ओपनर ड्रॉप करके चला है। सो यहाँ पर मैंने कॉकट्रेल को अपनी टीम में ले लिया है, कंसिडरिंग कि वो ओपनर को आउट कर सकते हैं। और फिर रोहित शर्मा और विराट कोहली की हमें पार्टनरशिप देखने को मिले। आ, वैसे बहुत टाइम हो गया है पार्टनरशिप देखे हुए, सो देखते हैं कब देखने को मिलती है। सो ये ग्रैंड लीग टीम मैंने बनाई है, इसमें पूरन भी आ गए हैं, यहाँ पर रोवमैन पॉवेल, शेफर्ड, ओडियन स्मिथ और यहाँ पर कॉकट्रेल हैं। इसमें हम चाहें तो ओडियन स्मिथ की जगह जेसन होल्डर भी ले सकते हैं। और इंडिया के मैंने चार बॉलर लेकर चला हूँ। सो ये हो गई मेरी grand league team number one. Grand league team number two, इसमें हमने क्या किया है कि ऑलराउंडर्स पर फोकस किया है कि इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा, ईशान किशन, यहाँ पर ऋषभ पंत, इसमें विराट कोहली नहीं लिए हैं। सबने अच्छी बैटिंग करी, मतलब तीस तीस चालीस चालीस रन बनाए। और यहाँ पर चहार, दीपक चहार, हर्षल पटेल और युजवेंद्र चहल हमने लिए हैं। और ऑलराउंडर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया है। स्पेशली ये टीम ज़्यादा बेटर तब रहेगी अगर वेस्ट इंडीज़ की पहले बॉलिंग आती है, क्योंकि उस केस में वेस्ट इंडीज़ के बॉलर जो हैं वो चार चार ओवर भी डालेंगे और इनकी बैटिंग आने के भी हाई चांसेस रहते हैं। सो ये मेरी रहेगी team number two grand league की। आप सेम टीम भी लगा सकते हैं और आप चाहें तो डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। सो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट कैप्टनशिप चॉइस कौन रहने वाली है इस मैच में, और विराट कोहली का क्या लगता है कल के मैच में रन्स बनाएंगे या फिर आउट ऑफ फॉर्म का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। सो कमेंट करके जरूर बताना, अपनी राय जरूर देना और जुड़ जाइए टेलीग्राम, ज्वाइन कर लीजिए हमारा Telegram channel fantasy fortune, link description में, उसके थ्रू डाउनलोड ज्वाइन कर लेना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। Thank you guys.